आज के इस नए लेक्चर में हम बात करेंगे methods of laying of underground cables. ये थर्ड ईयर इलेक्ट्रिकल के स्टूडेंट्स के लिए पावर सिस्टम सेकंड सब्जेक्ट में एक यूज़फुल टॉपिक है। केबल, जैसा हम जानते हैं कि केबल का उपयोग हम अंडरग्राउंड सिस्टम के लिए करते हैं और अंडरग्राउंड सिस्टम के लिए करते हैं तो उस केबल को हमारे को कहीं भी अंडरग्राउंड उसको ले करना पड़ता है, उसको अंदर डालना पड़ता है। तो डालने के तरीके कौन-कौन से हैं उसको आज इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे। डालने के तीन तरीके, केबल को बिछाने के तीन तरीके हैं। Number one direct laying, number two drying system जिसको डक्ट और पाइप लेइंग भी बोलते हैं, और तीसरा सॉलिड सिस्टम जिसको ट्रंकिंग भी बोलते हैं। ये दो तीन सिस्टम हम सामान्यतः काम में लेते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं डायरेक्ट लेइंग की। तो डायरेक्ट लेइंग में हम सीधा जो केबल होती है इस केबल को सीधा एक ट्रेंच बनाते हैं और उस ट्रेंच में वो केबल जिसमें कि आर्मरिंग होती है उसको सीधा उसको बिछा देते हैं, क्योंकि आर्मरिंग के कारण उसमें एक्सीलेंट प्रोटेक्शन होता है मैकेनिकल डैमेज से, और मैकेनिकल डैमेज से प्रोटेक्शन होने के कारण हमारे को इस बात के लिए सोचने की आवश्यकता नहीं होती कि किसी भी प्रकार का कोई मैकेनिकल या केबल को बिछाने के बाद बाहर से किसी प्रकार का कोई प्रेशर आता है तो केबल डैमेज हो जाएगी, ख़राब हो जाएगी। और हम जैसा इसमें डायग्राम में दिखा रखा है, हम इसको इस तरीके से ट्रेंच बनाते हैं। ट्रेंच बना के उसमें केबल को डाल देते हैं और बाद में सैंड की फिलिंग कर देते हैं। केबल को ग्राउंड पर डालने की जगह थोड़ा सा सैंड फिल करके डालते हैं ताकि केबल के आसपास सैंड एक कुशन का कार्य करे। केबल के ठीक ऊपर ब्रिक लगा देते हैं जिससे कि कभी कोई नेक्स्ट वर्क के कोई एक्सकेवेशन वर्क हो तो वहाँ जो ब्रिक को आएगी तो कोई भी कार्य करने वाला मजदूर उसके बात का आभास हो जाएगा यहाँ ऑलरेडी कोई केबल है और उस केबल की किसी प्रकार का खतरा नहीं रहेगा। ये जो डायरेक्ट लेइंग मेथड है, उस डायरेक्ट लेइंग मेथड के लिए कुछ स्पेसिफिकेशन है जो इस प्रकार है कि अगर 1.1 केवी तक की केबल है तो इसको हम पॉइंट या 45 centimetre plus radius of cable के बराबर अंदर मिनिमम डेप्थ जो रखेंगे वो ये रखेंगे। अगर 1.1 केवी से लेके 11 केवी तक है तो उसको 75 सेंटीमीटर या 0.75 मीटर जैसा plus radius of the cable के बराबर रखेंगे। और 11 केवी से 33 केवी के बीच का अगर कोई केबल का वर्किंग वोल्टेज है तो उसको हम 1 मीटर प्लस केबल के रेडियस के बराबर उसके डेप्थ रखते हैं। इस प्रकार के डायरेक्ट लेइंग मेथड के एक सर्टेन एडवांटेज डिसएडवांटेज है। नंबर वन, ये मेथड चीप है, सिंपल है, क्योंकि हमने इसमें सिंपल एक ट्रेंच बनाई, उस ट्रेंच में सैंड डाली पहले ताकि एक बेडिंग बन जाए, और उस बेड बनने के बाद फिर हमने उसको केबल को बिछा दिया। केबल क्योंकि ऑलरेडी इसके लिए इंपॉर्टेंट बात यह है कि हम केवल वही केबल का चुनाव डायरेक्ट लेइंग के लिए करते हैं जिसमें कि आर्मरिंग होती है, ताकि उस केबल की मैकेनिकल स्ट्रेंथ अच्छी है, बाहर से किसी प्रकार का कोई मैकेनिकल शॉक डैमेज होने से केबल को किसी प्रकार का नुकसान नहीं होता। क्लीन है निश्चित रूप से, प्रोवाइड्स बेटर हीट डिसिपेशन, और चूँकि केबल सीधा सैंड के कांटेक्ट में है तो जब भी हम करंट बढ़ता है, धारा बढ़ती है, उसमें धारा के बढ़ने से उसमें जो हीटिंग होती है तो उस हीटिंग को हीट डिसिपेशन बढ़िया हो जाता है। लेकिन इसके कुछ डिसएडवांटेज भी है। वो डिस डिसएडवांटेज है कि extension of load is tough. इसमें से चूँकि एक बार केबल बिछाने के बाद उसमें से लोड के एक्सटेंशन के लिए टफ और कॉस्टली भी हो जाता है। Localization of fault is difficult, fault को लोकलाइज करना भी कंपेरेटिवली इसमें टफ होता है। Risk of the damage high है, क्योंकि सीधा ट्रेंच जो बनाया हमने उस ट्रेंच को कहीं से किसी प्रकार का कोई प्रोटेक्शन नहीं है, इसलिए उसमें डैमेज की रिस्क ज़्यादा होती है। और कंजस्टेड एरिया में इसको यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि कंजस्टेड एरिया में हमारे को खुदाई करने में असुविधा होती है, इसलिए हम वहाँ यूज़ नहीं कर सकते। और इसकी मेंटेनेंस कॉस्ट ज़्यादा होती है, क्योंकि इसको खोदने के बाद, खोदने में थोड़ी सी परेशानी ज़्यादा होती है, ये इसके डिसएडवांटेज है। इसका जो अगला हमारे पास मेथड है केबल लेइंग का, वो है ड्राइंग सिस्टम, या इसको बोलते हैं पेपर पाइप लेइंग। इस प्रकार के मेथड को हम सामान्यतया कंजस्टेड एरिया में काम में लेते हैं, जहाँ एक्सकवेशन बहुत कॉस्टली हो और इनकन्वीनियंट भी हो कि उसको हम आसानी से कर नहीं सकते। इस मेथड में पहले से, जैसे जो डायरेक्ट लेइंग था उसमें हमने पहले से केबल को डालने के लिए कुछ नहीं किया था, हमने केवल एक ट्रेंच बनाया, ट्रेंच में नीचे सैंड डाल के उसके ऊपर केबल को बिछा दिया था। लेकिन यहाँ हम केबल के लिए ऑलरेडी कंड्यूट या डक्ट्स या ट्यूब का अरेंजमेंट करते हैं, हॉलो ट्यूब्स का, जिसकी कि डायमीटर केबल के डायमीटर से तीन से चार सेंटीमीटर के आसपास तक ज़्यादा होता है, ताकि टेबर को, केबल को उसमें आसानी से पुल कर सकें। और इसमें केबल्स जो होती है वो साइड बाय साइड, यानी पाइप्स जो लगाते हैं हम साइड बाय साइड लगाते चलते हैं और उसके बाद उसको हम आसानी से उसमें कर लेते हैं। डायग्राम अगर इसका हम देखें तो डायग्राम आपके सामने ये है कि ऊपर केबल में हमने, जैसे इस डायग्राम में हमने चार पाइप एक साइड में, चार पाइप एक साइड में लगा रखे हैं और इन पाइप्स में से हम अंदर केबल को डाल के निकालेंगे। क्योंकि केबल को डालने के बाद हमारे को किसी न किसी एंड पे सामान्यतः केबल को हम स्ट्रेट डालते हैं, इसमें कोशिश करते हैं कि हम स्ट्रेट डालें, और लेकिन फिर भी इसमें प्रोविज़न है कि हम अगर ज़रूरत पड़ती है तो केबल को टर्न और ट्विस्ट भी कर सकते हैं। तो जहाँ भी इस केबल का जॉइंट होगा, जहाँ से केबल को एंटर करेंगे, जहाँ से केबल को बाहर निकालेंगे, वो एक मेन होल के थ्रू करते हैं। मेन होल का डायग्राम जैसा आपको दिखा रहा है इसमें, ये इस प्रकार का होता है कि कंक्रीट का एक स्लेब होता है, उसके ऊपर कास्ट आयरन का कवर लगा होता है और उसमें दो साइड से पाइप को, केबल को लाने के लिए पाइप लगे होते हैं। ये ड्रॉइंग पाइप है और दूसरी साइड का जो पाइप है वो ड्रॉ आउट पाइप है, यानी हम इधर से केबल को अंदर ले आ सकते हैं, दूसरी साइड से केबल को आगे निकाल सकते हैं। ये एक मेन होल का एक सिंपल सा डायग्राम है। इस प्रकार के केबल लेइंग मेथड के भी निश्चित रूप से कुछ एडवांटेज, कुछ डिसएडवांटेज हैं। इसका एक एडवांटेज था कि इसकी मेंटेनेंस कॉस्ट कम होती है, क्योंकि केबल में किसी प्रकार का डायरेक्ट सैंड से कांटेक्ट नहीं है, किसी प्रकार का कोई मॉइस्चर जाने की संभावना कम है, इसलिए उसकी मेंटेनेंस कॉस्ट कम आती है। केबल में ये अच्छाई होने के कारण इस प्रकार की केबल की लाइफ बहुत अच्छी होती है, ये लॉन्ग टाइम तक सर्व करती है, क्योंकि किसी भी प्रकार से मॉइस्चर या करोजन का इफेक्ट उसमें कम से कम होता है। कोई केमिकल भी अगर कोई हो तो किसी प्रकार का कोई वो नहीं होता, क्योंकि केबल ऑलरेडी डक्ट में होती है या कंड्यूट में होती है और वो कंड्यूट पूरी तरीके से कवर्ड होता है और उस पर एंट्री के लिए हम केवल मेन होल से उसमें एंटर होती रास्ता बनाते हैं। डिसएडवांटेज है कि इस प्रकार की केबल को ले करना कॉस्टली, क्योंकि पहले हमने केबल के लिए केबल को ले करने के लिए हमने पहले ट्रेंच बनाया, उस ट्रेंच में हमने एक डेफिनेट फॉर्मेट में पाइप्स और कंड्यूट लगाए और पाइप और कंड्यूट को लगाने के बाद हमने बाद में केबल को लगाया, तो इसलिए उसमें कंपैरेटिवली कॉस्ट ज़्यादा होती है। इस प्रकार की उसका एक दूसरा डिसएडवांटेज ये भी है कि इसमें करंट कैरिंग कैपेसिटी घट जाती है, क्योंकि हीट डिसिपेशन कंपैरेटिवली कम होता है। हीट डिसिपेशन कम होने के कारण इनकी करंट कैरिंग कैपेसिटी कम हो जाती है और ये सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन के लिए भी अनसूटेबल होती है, क्योंकि इसमें टेपिंग करना थोड़ा सा परेशानी वाला काम होता है और हम जहाँ भी ज़रूरत होती है हम केवल मैन होल से कर पाते हैं। थर्ड प्रकार का जो सिस्टम हम काम में लेते हैं वो है सॉलिड सिस्टम। सॉलिड सिस्टम इस प्रकार के केबल लेइंग के सिस्टम में हम एक ट्रंकिंग को काम में लेते हैं। ट्रंकिंग को कुछ नहीं, एक देसी अगर मैं राजस्थान के रेस्पेक्ट में अगर बात करूँ तो ट्रंकिंग कुछ भी नहीं, जिस प्रकार से हम गाँव में जानवरों को, गायों को या भैंसों को पानी पिलाने के लिए या चारा खिलाने के लिए उनके एक साथ एक बड़ा सा खेल सा बना देते हैं, ताकि उसमें एक साथ बहुत सारे जानवरों को हम भूसा खिला सकें। इस प्रकार का अरेंजमेंट हम करते हैं, जिसको हम ट्रंकिंग बोलते हैं। और ये एक ओपन ट्रेंच में होती है, उस ट्रेंच हो या चैनल हो, ये खोद के उसको बना देते हैं और उसमें बाद में उसको केबल को डाल देते हैं। उसके बाद केबल उसमें डालने के बाद उसमें कोलतार और एस्फेटिक कंपाउंड से उसको कवर कर देते हैं। और ये जो ट्रंकिंग होती है ये कास्ट आयरन की बनी होती है या स्टोन एस्फाल्ट की बनी होती है या लकड़ी को भी कोई स्पेशली ट्रीटेड करके हम बना सकते हैं ताकि लकड़ी की लाइफ लॉन्ग बनी रहे। पर सामान्यतः इसको हम स्टोन बेस बनाते हैं ताकि केबल सुरक्षित बनी रहे। ये सॉलिड टाइप की केबल जिसके हम भी बात कर रहे थे उसका डायग्राम है केबल की ट्रंकिंग का। ये आसपास जिसको हमने हैचिंग में बता रखा है ये ट्रॉइंग है जिसमें हमने सेपरेट कर रखा है और बीच में दो स्पेशल लगा के हमने केबल को बिल्कुल सेपरेट यानी हर केबल के लिए अलग अलग ताकि केबल एक दूसरे के बिल्कुल क्लोज विसिनिटी में नहीं आए। और केबल के बाद ये पूरा जो एरिया होता है, पूरा जो बॉक्स टाइप का सीन है पूरा खाली रहता है। इसके ऊपर कवर है, कवर के ऊपर फिर हमने बिटुमिनस या कोल तार से इसको हम कवर कर देते हैं। ये जो मेथड है इस मेथड के एडवांटेज हमारे को ये है कि इसका मैकेनिकल स्ट्रेंथ बहुत अच्छी होती है कि इसके क्योंकि हमने ऊपर से इसके ऊपर कोल तार लगाया हुआ है तो इसकी मैकेनिकल स्ट्रेंथ बहुत अच्छी होती है और इसीलिए इसमें किसी प्रकार का केमिकल अटैक या मॉइस्चर का अटैक होने की संभावनाएँ कम रहती है, करोजन की भी संभावनाएँ बहुत कम रहती है। लेकिन इसका डिसएडवांटेज ये है कि इनकी कॉस्ट बहुत अधिक होती है और चूँकि इसमें स्किल्ड लेवल की आवश्यकता होती है, हमने ऊपर से जो उसको कवर किया है तो कवर करने के बाद जो हम मज़दूर जो काम कर रहे हैं या जो कारीगर ने जिसको बनाया है वो बहुत स्किल्ड होना चाहिए। अगर उसमें वहाँ से किसी प्रकार का कोई लीकेज हो जाता है तो नीचे जो केबल है उस केबल के साथ पानी भरने की संभावना रहती है। और ऐसी परिस्थिति में हम ये कह सकते हैं कि इसकी सक्सेस रेट कंपैरेटिवली कम आकी गई है। इसमें चूँकि केबल अंदर है और ऊपर से बिटुमिनस कवर लगा हुआ है तो इसलिए इसकी हीट डिसिपेशन रेट भी पुअर होती है और मेंटेनेंस कॉस्ट इसकी निश्चित रूप से ज़्यादा होती है। इससे सिस्टम की हमारी कॉस्ट बढ़ती है। ये जो व्याख्यान है वो निश्चित रूप से हमारे बच्चों के लिए लाभकारी होगा।